Welcome to our YouTube channel Knowledge Rising Hub. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी चैनल में नई वीडियो आए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए।
Hello everyone, welcome to Knowledge Rising Hub. Current affair session में आपका स्वागत है। आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर टॉपिक है padma awards 2022। जो भी 2022 में पद्म अवार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं, अभी रिसेंटली किए गए थे 26 जनवरी के दिन, उसके बारे में पूरी डिटेल में है। और इसको मैंने दो पार्ट्स में ले रखा। पहले हम पूरा थ्योरी पार्ट करेंगे, फिर इसके क्वेश्चन ईयर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल, इनसे एक या दो क्वेश्चन बन ही जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम बात करेंगे कि क्या होता है पद्म अवार्ड्स, किसे दिया जाता है, कितने वर्गों में होता है, सब कुछ, ठीक। तो यह पुरस्कार तीन वर्गों में होता है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री में दिया जाता है, ठीक। पद्म विभूषण क्या होता है? असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। यह भारत का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार है। ऐसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि दूसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार कौन सा है, तो वो पद्म विभूषण है, ठीक। फिर हम बात करते हैं पद्म भूषण की। उच्च कोटि की विशेष सेवा के लिए दिया जाता है। यह भारत में तीसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार है। ये तीसरा, दूसरा, ये नंबर भी आप जरूर देखना इनमें, ठीक। नेक्स्ट है पद्मश्री विशेष सेवा के लिए दिया जाता है। नागरिक पुरस्कारों के क्रम में यह चौथे स्थान पर है, ठीक। नेक्स्ट है जो इस बार का गणतंत्र दिवस हुआ 2022 का, वो 73वें नंबर का हुआ, ठीक। एडिशंस हमें याद करने ही है, मैंने हमेशा बोला है एडिशंस पे क्वेश्चंस बनते ही हैं। 73 नंबर का था इस बार। 73वें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर भारत सरकार ने पद्म पुरस्कार 2022 की घोषणा की। इस सूची में 4 पद्म विभूषण, 17 पद्म भूषण और 107 पद्मश्री पुरस्कार दिए गए। ये नंबर याद करना बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि ये नंबर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कितने पद्म विभूषण 4, कितने पद्म भूषण 17 और कितने पद्मश्री दिए, 107 पुरस्कार दिए, ठीक। इस वर्ष रामनाथ कोविंद ने, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दो युगल मामलों मतलब ड्यू केसेस सहित 128 पद्म पुरस्कार को प्रदान करने की मंजूरी दी, ठीक। इनमें से 34 पुरस्कार पाने वाली महिलाएं हैं, ये जरूर देख लेना, इस पे क्वेश्चंस बनते ही हैं, नंबर पे क्वेश्चंस बनते ही हैं, ठीक। टोटल नंबर तो 128 है, उसमें से 4 ये, 17 ये, 107 ये और 34 महिलाओं को दिया गया। विदेशी एनआरआई, पीआईओ, ओसीआई की श्रेणी में 10 पुरस्कार विजेता और 13 मरणोपरांत मतलब पोस्टथुमस पुरस्कार विजेता हैं, ठीक। नेक्स्ट है, अब थोड़ा लिस्ट के बारे में हम बात करते हैं। पद्म विभूषण किसको मिला, थोड़ा मैं सारी डिटेल दूंगी आपको, लेकिन थोड़ा ब्रीफ दे रही हूँ जो कि बहुत ग्रेट पर्सनालिटीज हैं उनके बारे में, ठीक। पद्म विभूषण मिला जो हमारे सीडीएस जनरल बिपिन रावत थे, जिनकी एक दुखद हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी, उनको पद्म विभूषण पुरस्कार मिला, ठीक। और उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम कल्याण सिंह को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया इन दोनों को।
बाकी लिस्ट पूरी ये है पद्म विभूषण की। पहली है मिसेस प्रभा आत्रे, ये आर्ट से रिलेटेड है और महाराष्ट्र स्टेट को बिलोंग करती हैं, ठीक। फ्री है Shri Radheshyam Khemka, literature and education field से हैं, उत्तर प्रदेश स्टेट को बिलोंग करते हैं, इनको पोस्थुमस मिला, ठीक है, मरणोपरांत। जनरल विपिन रावत, इनको भी पोस्थुमस मिला, सिविल सर्विस से बिलोंग करते हैं, उत्तराखंड स्टेट से हैं, ठीक। श्री कल्याण सिंह, इनको भी पोस्थुमस मिला, पब्लिक अफेयर्स, ठीक, और उत्तर प्रदेश से हैं। अब बात करते हैं पद्म विभूषण की। हम पद्म भूषण किसको मिला इसके बारे में भी ब्रीफ में पहले थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दूंगी, फिर पूरी डिटेल में लिस्ट है। पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, लेकिन बुद्धदेव ने यह पुरस्कार को अस्वीकार कर दिया, वह माप का नेता है, ठीक। कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद, अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला ने भी पुरस्कार ग्रहण किया। कौन सा? पद्म भूषण। पंजाब के दिवंगत लोक गायक गुरमीत बावा, केंद्रीय गृह सचिव राजीव महर्षि को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, ठीक। अब ये लिस्ट है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसकी, ठीक है, नहीं तो मैं आपको पूरी डिटेल में पीडीएफ दे दूंगी टेलीग्राम में, आप जरूर देखना वो, क्योंकि एक बार गो थ्रू तो जरूर करना पूरी लिस्ट की, ठीक। तो ये लिस्ट है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं थोड़ा सा पॉज करके वीडियो को, ठीक। ये कितने लोगों को मिला देखिए, यहाँ चार की लिस्ट है, यहाँ नौ की लिस्ट है, पूरा टोटल सोलह लोगों को मिला है, ठीक। अब है पद्मश्री। पद्मश्री का एक थोड़ा सा बता देती हूँ कौन फेमस पर्सनैलिटी है। बॉलीवुड के प्लेबैक सिंगर सोनू निगम को ये पद्मश्री पुरस्कार मिला, ठीक। ये एक सौ सात लोगों को मिला, तो बहुत लंबी लिस्ट है, मैं धीरे धीरे आपको आगे बढ़ा रही हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक। एक सौ सात की एक सौ सात लिस्ट बताना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसीलिए ये पूरी लिस्ट मैं ऐसी दिखा दे रही हूँ आपको, बाकी मैं पूरा पीडीएफ दे दूंगी आपको, ठीक। तो यहाँ तक कि पूरी एक सौ छह लोगों की लिस्ट है पद्मश्री की, ठीक। अब कुछ खिलाड़ियों को मिला है, उन खिलाड़ियों के बारे में जानते हैं। कुल छह खिलाड़ियों को पद्म पुरस्कार दो हज़ार बाईस मिला है, ठीक। पैरालंपिक देवेंद्र झाझरिया को पद्म भूषण मिला, ठीक। हालांकि जो हॉकी के खिलाड़ी थी वंदना कटारिया और पैरालंपिक प्रमोद भगत, अवनी लेखारा, सुमित अंतिल को पद्मश्री मिलना है, ठीक। टोक्यो ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा को भी पद्मश्री से नवाजा गया।
अब नेक्स्ट है वैक्सीन बनाने वाले। देखो इस बार एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जुड़ जाता है वैक्सीन बनाने वाले भी, जो अपने S I S I I Serum Institute of India के संस्थापक है साइरस पूनावाला, उनको पद्म भूषण मिला है, ठीक। भारत बायोटेक के अध्यक्ष कृष्णा एल्ला और भारत बायोटेक के सह संस्थापक सुचित्रा एल्ला को भी पद्म भूषण मिला है। देखो ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जो साइरस पूनावाला है वो कौन से इंस्टीट्यूट को बिलोंग करते हैं, उनको कौन सा पुरस्कार मिला, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। वैक्सीन बनाने वाले हैं, इसी इस बार का कोविड का तो इतना टाइम चल रहा है तो वैक्सीन तो अपने में ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, ठीक। तो यहाँ तक पूरा थ्योरी पार्ट था। अब हम बात करेंगे थोड़े क्वेश्चन ईयर पे बात करेंगे।
अब थोड़ा क्वेश्चन।
क्वेश्चन ईयर पे बात करते हैं हम, कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, कैसे आने वाले एग्जाम्स में क्वेश्चन बनेंगे करके, ठीक। पहला है वर्ष 2022 में कुल कितने लोगों को पुरस्कार देने की घोषणा की गई। मैंने बताया था ना, नंबर बिल्कुल याद कर लेना, कितने, 128, ठीक। फिर नेक्स्ट है वर्ष 2022 में कितने व्यक्तियों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, तो चार लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। पद्म विभूषण चार, एक सौ सात ऐसा नंबर है ना, सत्रह ऐसा नंबर था ना, याद आया, चार एक सौ सात और टोटल है एक सौ अट्ठाईस, चार अपना पद्म विभूषण मिला, ठीक। नेक्स्ट है देवेंद्र झाझरिया को हाल में ही किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो उनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है, ठीक। नेक्स्ट है सोनू निगम को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो अपना सोनू निगम को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। अपने सोनू निगम सिंगर है ना भारत के, ठीक है, तो उनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है वंदना कटारिया किस खेल से संबंधित है जिनको पद्मश्री पुरस्कार मिला। देखो ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, पुरस्कार आपको दे दिया जाएगा और खेल उनका पूछ लिया जाएगा। तो वंदना कटारिया अपनी हॉकी से रिलेटेड है, ठीक। फिर हाल में ही नीरज चोपड़ा को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो उनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है नीरज चोपड़ा जी को, ठीक। नेक्स्ट है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के प्रमुख कौन है जिन्हें 2022 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। मैंने बोला ना ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि वैक्सीन बनाने वाले हैं, इनको पद्म भूषण मिला ये तो हमें पता चल गया। इनका नाम पूछ रखा है साइरस पूनावाला नाम है इनका, ठीक। नेक्स्ट है 2014 से 2021 तक राज्यसभा में विपक्ष के नेता रहे गुलाम नबी आजाद को हाल में ही राष्ट्रीय पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो कौन सा पद्म पुरस्कार मिला उनको? पद्म भूषण मिला है, ठीक। देखो पूरा डिटेल में बता रखा, 2014 से 2021 तक राज्यसभा में विपक्ष के नेता रहे गुलाम नबी आजाद, ठीक है, तो उनको पद्म भूषण मिला। तो यहाँ तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्यूज थे पद्म अवार्ड्स पे 2022 में जो भी मिले, ठीक है। तो बहुत ही डिटेल में मैंने आपको एक्सप्लेन कर रखा है, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।